हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग leather technology करियर ऑप्शन के बारे में जानेंगे कि leather technology अगर आप करियर ऑप्शन चूज़ करते हैं तो क्या-क्या चीज़ें हो सकती है। Leather Technology जो करियर ऑप्शन है वह एक engineering ब्रांच है, यानी कि leather technology is a branch of engineering. India में फोर्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्ट अर्नर है ये, ठीक है, ये इंडस्ट्री। इसमें Leather Technology अगर आप करियर ऑप्शन चूज़ करते हैं तो इसमें आपको पढ़ने को मिलेगा इसके प्रोडक्शन से रिलेटेड, इसके रिफाइनिंग से रिलेटेड, इसके डिज़ाइनिंग से रिलेटेड एक्सेट्रा। कोर्सेज क्या-क्या होती हैं इस फील्ड में, वो सारी चीज़ें देखते हैं कि आप Certificates कर सकते हैं, Diploma भी इसमें किया जा सकता है और Degree भी किया जा सकता है, यानी कि बीटेक भी आप इस ब्रांच को लेकर कर सकते हैं। क्या होना चाहिए आपके पास कैपेबिलिटी, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, तो ट्वेल्थ विथ पीसीएम आपके पास होना चाहिए, तो आप बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं इस ब्रांच के लिए। कॉलेजेस कौन-कौन से हैं? BIST है चेन्नई में, जहां आप एडमिशन ले सकते हैं इस ब्रांच के लिए। अन्ना यूनिवर्सिटी है। कॉलेज ऑफ Leather Technology है कोलकाता में, जहां आप एडमिशन ले सकते हैं। National institute of fashion fashion technology new Delhi में, यहाँ भी आप एडमिशन ले सकते हैं। अपॉर्चुनिटी क्या मिलती है, यानी कि पढ़ाई ख़त्म करने के बाद क्या आपको जॉब मिलेगा और किस इंडस्ट्री में आपको जॉब मिलेगा। तो जी हाँ, जॉब मिलता है इसमें, इस, इस, इस करियर ऑप्शन को अगर आप चूज़ करते हैं तो अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी हैं इसमें। इसमें आपको गारमेंट इंडस्ट्री में जॉब मिल सकता है, आपको लेदर इंडस्ट्री में, ज्वेलरी इंडस्ट्री में और फैशन इंडस्ट्री में आपको जॉब मिलने की संभावना होती है, ठीक है। डेजिग्नेशन क्या होगा, आप किस पद पर या फिर किस पोस्ट में ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपने करियर ऑप्शन चूज़ किया है तो कंपनी में प्लेसमेंट होने के बाद आप लेदर टेक्नीशियन के तौर पर काम कर सकते हैं, लेदर प्रोडक्ट डिज़ाइनर के तौर पर काम कर सकते हैं, फैशन डिज़ाइनर के तौर पर आप काम कर सकते हैं। देखिए, लेदर जो है अभी काफ़ी डिमांडिंग मटेरियल है। चप्पल, जूते, खिलौने, बैग, पर्स, बेल्ट और ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारी ऐसी मटेरियल्स हैं, बहुत सारी ऐसे इक्विपमेंट्स बनाए जा रहे हैं जिसमें कि लेदर का इस्तेमाल होता है। तो उसको कैसे सही तरीके से प्रोडक्ट करना है, प्रोडक्शन कैसे उसका सही तरीके से होगा, कैसे उसको डिज़ाइन करना है, कैसे उसको रिफाइन करना है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। पहले क्या होता था, पहले ज़माने में ये सारी चीज़ें नहीं होती थी, मतलब इस फील्ड को उतना तवज्जो नहीं दिया जाता था। पहले लोग बस जानते थे कि हाँ ये है, इसको इस तरीके से करना है। लेकिन आज क्या हो गया, हर चीज़ में आपको परफेक्ट होना है, इसीलिए आज ये करियर एक बहुत अच्छा करियर माना जाता है जिसमें आप स्पेसिफिकली लेदर के बारे में पढ़ते हैं, उसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी हासिल करते हैं और उसको इम्प्लीमेंट करते हैं किसी कंपनी में। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको इसकी आपको जानकारी सही तरीके से मिल पाई हो कि leather Technology क्या होता है और इसमें क्या-क्या करियर ऑप्शन है और किस तरीके से इसमें आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर कोई डाउट है इस विषय में, इस करियर ऑप्शन से लेकर, तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई करने की। Thanks for watching this video.